आप सभी का एक बार फिर स्वागत है S P N nine के इस खास कार्यक्रम में और मैं हूं आपके साथ फरहान। महाराष्ट्र में एम एल सी के चुनाव होने हैं, नौ सीटें हैं और दस उम्मीदवार हैं। uddhav thackeray की स्थायी सरकार चला रहे थे। सरकार को गिराना और विपक्ष अपनी सरकार बनाना चाहे, यह भी महत्वपूर्ण है, राजनीति का एक हिस्सा है। लेकिन कोरोना जैसी महामारी के बुरे वक्त पर, जब बुरे दौर से सारा विश्व गुजर रहा है, उस वक्त एक स्थायी सरकार को गिराना बहुत ही गलत है। यह हम लगभग अपने हम हर कार्यक्रम में कहते हैं। लेकिन चुनावों की घोषणा हो चुकी है इक्कीस तारीख से, लेकिन यहां कांग्रेस ने भी uddhav thackeray को थोड़ा एक झटका दिया है। जहां uddhav thackeray को निर्विरोध चुनाव लड़कर जीत हासिल करनी है, वहीं कांग्रेस ने भी अपने दो प्रत्याशी मैदान में उतार दिए हैं। भारतीय जनता पार्टी तो उतारेगी ही, वहीं कांग्रेस ने दो प्रत्याशी उतार दिए हैं और एन सी पी की तरफ से भी प्रत्याशियों को उतार दिया गया है। तो यहां थोड़ी मुसीबत है uddhav thackeray के लिए। यहां कांग्रेस का भी अब पैंतरा बदला हुआ नजर आ रहा है, लेकिन इसका क्या कारण है वह आने वाले समय में पता चलेगा। हम जो विश्लेषण कर सकते हैं अपनी ही सूझबूझ और समझ के द्वारा ही कर सकते हैं। हो सकता है कांग्रेस के मन में अब दूसरी बातें आने लगी हों, लेकिन जो मौजूदा समय में कांग्रेस का रवैया है अभी विपक्ष को लेकर या महाराष्ट्र को लेकर, तो उससे यह बिल्कुल स्पष्ट नहीं होता है कि वह uddhav thackeray के साथ किसी प्रकार का भी गठबंधन तोड़ना चाहते हैं। लेकिन दो प्रत्याशियों का उतारा जाना कहीं ना कहीं सवाल खड़े करता है, जो कि हम आपके सामने सवाल कर रहे हैं कि आखिर कांग्रेस ने दो प्रत्याशियों को क्यों उतारा। आपको क्या लगता है कि महाराष्ट्र में जो एम एल सी के चुनाव होने वाले हैं इक्कीस तारीख से, उसमें uddhav thackeray निर्विरोध जीतेंगे या नहीं? क्या यह एक स्थायी सरकार रह पाएगी या फिर इस सरकार का अंत कोरोना जैसी महामारी के बीच में ही हो जाएगा? कांग्रेस का दो प्रत्याशियों को उतारना सही है या गलत है? इस संबंध में अपनी राय अवश्य हमें दें। कमेंट सेक्शन खुला हुआ है, अपनी राय देते हुए चले। कार्यक्रम को लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर दें। तब तक के लिए इजाजत दीजिए, धन्यवाद।